नमस्कार दोस्तों, NTV Motivation YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आज के समय के लिए सामुद्रिक शास्त्र में कई ऐसी बातें बताई गई हैं जो की महिलाओं के कई राज खोल देती हैं ऐसे में सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार व्यक्ति के बिभिन नंगों के आधार पर उसके स्वाभाओं के बारे में पता चल जाता है और समुद्र शास्त्र में इस्त्रियों की छाती, नाभी और पैर की सनरचना के आधार पर उनके स्वाभाओं के बारे में बताया गया है ऐसे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं सामुद्रिक शास्तर के अनुसार कैसी महिलाएं अपने पती को खुश रखती हैं और कैसी महिलाएं पती को धोखा देती हैं दोस्तों करपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्यूंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रस कीजिए अब चलिए शुरू करते ह आज का वीडियो नमबर एक दोस्तों कहा जाता है जिस इस्तरी की नाभी बड़ी और गहरी होती है ये शुब लक्षण माना जाता है जी हाँ दोस्तों क्यूंकि जिस इस्तरी की नाभी बड़ी गहरी और धाय और मुड़ी होती है ऐसी इस्तरी धन, सुक और संतान से संपन नमबर दो, दोस्तों कहते हैं जिन इस्त्रियों के पर लंबे और चिकने होते हैं वो देवी लक्षमी के समान शुब होते हैं और ऐसी लंबी टांगो बाली महिलाएं विरासत में ही सब ले लेती हैं और इस प्रकार की महिलाओं को शादी के बाद भी कभी पैसों की कमी नहीं नमबर तीन दोस्तों कहा जाता है जिन इस्त्रियों की छाती चोड़ी होती है वो इस्त्रियां साहसी, अहेंकारी और क्रोधी स्वाभावाली होती है और ये परिबार पर अपना सिक्का चलाने में कामियाब रहती है नमबर चार दोस्तों कहते हैं जिन इस्त्रियों की छाती लाल रंकी या फिर एकदम काले रंकी होती है वो इस्त्रियां सुन्दर और अधिक पुत्रों को जनम देती है और सांसारिक छल परपंचों से दूर रहती है नमबर पांच कहा जाता है जिन इस्त्रियों की छाती पर हलके बाल होते हैं वो इस्त्रियां अनेक पुरुषों के साथ रहने बाली होती हैं और काम शक्ती में लिप्त रहती हैं इनके पराय पुरुषों से संबंध होते हैं और ऐसी इस्त्रियां जूट भी सबसे ज्याद करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई and थैंक्स फॉर वाचिंग माई वीडियो